हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज मैं इस ड्रामे का हिंदी एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। इस ड्रामा में हम देखते हैं हमारा जो मेन लीड रहता है गू चैन, वो शावर लेते हुए हमारा फीमेल लीड के बारे में सोचते रहता है, जो कि गू चैन की वाइफ रहती है। गू चैन सोच रहा था कि तुम कहाँ हो, मैं तुम्हें जरूर ढूंढ लूंगा। फिर हमें फ्लैशबैक में दिखाया जाता है उन दोनों के बीच में लड़ाई होता है, जिसकी वजह से हमारी फीमेल लीड घर छोड़कर जा रही थी। तभी एक बंदा आता है, पीछे से सर पर मारता है और उसे किडनैप कर लेता है। तभी गूचैन को कॉल आता है और बोलता है कि हमें मैडम मिल गई है। तभी गुचन जल्दी से वहां पे पहुंचता है। गुचन अपनी हीरोइन हमारी फीमेल लीड को बचा लेता है। जब गुचन सामा का फेस से टेप हटाता है तो पूछती है कि तुम कौन हो। गुचन बोलता है मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ। तो गुचन बोलता है चलो घर चले। तो सामान बोलती है मैं तुम्हें जानती नहीं हूँ, मैं तुम्हारे साथ कैसे चल सकती हूँ। पर गुचन उसे गोद में उठा लेता है और लेके चले जाता है घर। फिर उसके चोटों पर मेडिसिन अप्लाई करता है। गुचन मेडिसिन लगाते लगाते उसको हक कर लेता है और सॉरी सॉरी बोलने लगता है कि मैं तुम्हारा ध्यान नहीं रख पाया। सामान ये सुनकर बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाती है और सोचती है कि मेरा सचमुच रियल हस्बैंड है। फिर सामान सोचती है कि मेरे साथ ही इतना अच्छा क्यों कर रहा है और सामान उससे सॉरी बोलती है और बोलती है मुझे थोड़ा सा टाइम दे सकते हो। तो गुचन भी मान जाता है। और नेक्स्ट मॉर्निंग में हम देखते हैं गुचन के घर पर डॉक्टर आते हैं सामान का रिपोर्ट लेकर और डॉक्टर बोलते हैं कि सामान का मेमोरी टेम्पोररी लॉस हो गया है। तो सामान बोलती मेरा मेमोरी कब तक आएगा। तो डॉक्टर बोले रेस्ट कीजिए एंड मेडिसिन लीजिए, आपका मेमोरी जल्दी आ जाएगा। नेक्स्ट सीन पे हम देखते हैं सामान सोफे पे बैठी रहती है, बस वही सोचती रहती कि मैं कौन हूँ, मेरे साथ क्या हुआ जो मैं अपना मेमोरी लॉस कर दी हूँ। तभी वहाँ पर हमारी कहानी की विलेन आती है, उसको एक चाटा मारती है। तो सामान पूछते है तुम कौन हो। तो वो बोलती है कि तुम सचमुच अपना मेमोरी लॉस कर दी हो, अगर तुम जिंदा रहना चाहते हो तो इस फैमिली से दूर रहो। अब तक मैंने तुम्हारा किडनैपिंग कराया है, पर अब नहीं जाओगे तो तुम्हारा मैं मर्डर भी करा दूंगी। तभी वहाँ पे गुचन आता है, उसको हटाता है वहाँ से और गुचन बोलता है ये मेरी है, तुम उसके साथ कुछ भी नहीं कर सकती हो। और उसके जाने के बाद वो हक कर लेता है और बोलता है कि मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा और बोलता है कि तुम्हें कोई भी हर्ट नहीं कर सकता है। फिर गुचन सामान के पास केक लेकर जाता है उसका मूड ठीक करने के लिए और उसको अपने हाथों से केक खिलाता है। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग में हम देखते हैं सामान बैठी रहती है, तभी उसके पेरेंट्स का कॉल आता है। फिर सामान सोचती है कि मैं तो मेमोरी लॉस हो चुका है, मैं किस तरह अपने पेरेंट्स से बात करूंगी। फिर ये फोन पिकअप कर लेती है। सामान की मॉम बताती है कि मैं ठीक हूँ, तुम्हारे डैड का तो तबीयत ठीक नहीं है, तुम कभी कभी घर आ जाया करो। और फिर बोलती है कि तुम अपना ध्यान रखना। फिर वो फोन रख देती है। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग में हम देखते हैं गुचन ऑफिस गया था, एक गुंडा का फोटो दिखाता है और बोलता है कि यही गुंडा है जो तुम्हारी वाइफ को किडनैप किया था, किसी ने पैसे दिए थे किडनैप करने के लिए। गुचन बोलता है फिर ठीक है और भी इन्फॉर्मेशन इसके बारे में निकालो। तभी वहाँ पे ली आ जाती है और ली गुचन को पार्टी में जाने के लिए बोलती है। गुचन बोलता है ऑलरेडी मेरे पास एक प्लान है जिसकी वजह से मैं नहीं जा सकता हूँ। फिर नेक्स्ट डे हम देखते हैं ली फिर से गुचन से मिलने आती है और उसके वाइन में ड्रग मिला देती है और गुचन वो पी लेता है। वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाता है तो पेन से अपने हाथ में इंजर्ड कर लेता है जाकि वो अपने कंट्रोल में रख सके और वहाँ से किसी तरह निकलता है, अपने घर जाता है। गुचन घर जाता है और सामान को किस करने लगता है फोर्सली। सामान उसको हटाती है तो गुचन उसे अपनी गलती के लिए माफी मांगता है, सॉरी मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। गुचन बहुत ज्यादा इमोशनल हो रहा था, तो सामन उसको सिंपैथी देने के लिए गले लगा लेती है। फिर हम ली को देखते हैं जो गुंडे का लीडर से बात कर रहा था, अगर तुम्हें बाकी पैसे चाहिए सामान को पेरेंट्स को तुम्हें खत्म करना होगा, और वो गुंडा वहाँ से चला जाता है। फिर हम देखते हैं सामान एक नोट लेकर सो गई थी, वहाँ पे गुचन आता है, वो नोट देखता है तो उसमें ड्रेस का डिजाइन किया हुआ था। तभी सामान गुचन से पूछती है मैं क्या करती थी, तो गुचन बोलता है तुम फैशन डिजाइनर थी और तुम्हारा एक स्टूडियो भी है जो तुम्हारा भी असिस्टेंट संभाल रहा है। फिर उसको कैरी कर कर रूम में लेके जाता है और वो दोनों किस करते हैं और उन लोगों के साथ में नाइट स्पेंड हो जाता है। मॉर्निंग में साओ मैन जब उठती है तो वहाँ पे गुचन नहीं रहता है, वो जा चुका था और उसके लिए ब्रेकफास्ट रख दिया था। जब साओमैन अपना ऑफिस जाती है तो सरप्राइज हो जाती है कि मेरा ऑफिस है। तभी वो अपना मोबाइल में कुछ देखती है जिसकी वजह से वो अनकॉन्शियस हो जाती है, वहाँ पे गिर जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं सामन हॉस्पिटल में थी और गुचन भी उसके पास ही बैठा था। तभी गुचन को कॉल आता है और बोलता है कि सामन को जो फोटो भेजा गया था वो एक्चुअली एडिट था, तो गुचन वहाँ से चले जाता है। जब सामन डिस्चार्ज होती है तो गुचन उसके लिए कार भेजा था। जब सामन डिस्चार्ज होती है तभी उसको एक मैसेज आता है उसके पेरेंट्स का और उसमें लिखा हुआ था कि तुम्हारे पेरेंट्स मेरे पास है, अगर बचाना चाहती हो तो यहाँ पे आ जाओ, मेरे भेजे हुए एड्रेस पर आ जाओ। और जब वो प्लेस पर जाती है तो अपने मॉम डैड को देखती है जो मर चुके थे, वो वहाँ पर देखकर अनकॉन्शियस हो जाती है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं सामन रूम में थी, उसके पास गुचन बैठा रहता है और सामन को कुछ कुछ मेमोरी याद आ रही थी और सामन का ऐसा हालात देखकर गुचन बहुत हॉट फील करता है और बहुत ज्यादा ड्रिंक करता है। फिर हम देखते हैं सामन का फोन मिल गया था जिसमें उसके मॉम डैड आखिरी टाइम वीडियो बनाए थे। जैसे ही गुचन आता है तो सामन गुचन को बोलती कि देखो मेरे मॉम डैड को यही बंदा मारा था और ये बंदा ही मेरे को किडनैप किया था, क्यों नहीं हम दोनों मिलकर उसको पकड़े। तो गुचन बोलता है कि तुम्हें, तो गुचन बोलता है इसे पुलिस ढूंढ निकालेगा, तुम टेंशन मत लो। तो फिर सामन बोलती कि इसके पीछे जरूर कोई ना कोई है। तो गुचन मन में सोचता है सामन इसके पीछे मत पड़ो, दैट्स मीन्स गुचन को पता था कि सब कौन कर रहा है। फिर गुचन डायरेक्टली ली के पास जाता है और उसको वार्न करता अगर नेक्स्ट टाइम में तुम सामान को हार्म करने की कोशिश करोगे तो मैं तुम्हें तुल्ली बोलती है तुमको क्या सामान चाहिए या फिर तुम्हारा फैमिली बिजनेस। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं गुचन से उसका फ्रेंड मिलने आया था। फिर उसका फ्रेंड बोलता है तुम ली को वार्न करके आए हो और बोलता है कि तुम ये सब बात सामान को कैसे समझाओगे। और गुचन बोलता है कि मुझे ये सब बात छुपाना पड़ेगा सामान से क्योंकि मेरा बिजनेस पर इफेक्ट पड़ सकता है। और ये सब सामान पीछे खड़ी होकर दरवाजे के पास सुन रही थी। सामान के हाथ से बुक गिर जाता है और फिर सामान गुचन से बोलती तुमने तो मुझे बोला था कि रिवेंज लेने में तुम मेरा हेल्प करोगे, उसने मेरे साथ इतना कुछ कर दिया, तुम कुछ नहीं करोगे, ठीक है मैं खुद अपना रिवेंज ले सकती हूँ। और वहाँ से चली जाती है। सामान ली का कार के पास आ जाता अब बोलता ये सब तुमने किया है ना। तो ली बोलती है हाँ मैंने किया है। सामान उसको थप्पड़ मारने जा ही रही थी, तभी ली उसको पकड़ लेती है और धक्का दे देती है। तभी वहाँ पे गुचन आता है और उसको वहाँ से जबरदस्ती लेकर जाता है। ली ये सब देखकर बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और गुचन के मॉम को फोन कर कर सामान के बारे में कंप्लेन करने लगती है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं सामान सारा अपना सामान पैक कर रही थी, तभी उसे डिवोर्स पेपर मिल जाता है और उसको सारा मेमोरी याद आ जाता है पास्ट वाला। वो सामान लेके जाने लगती है। तभी वहाँ पे गुचैन की मॉम और ली फिर से आ जाती है उसको परेशान करने के लिए। गुचैन की मम्मी साओ मैन को पसंद नहीं करती थी, उसको ऊपर पानी फेंकती है। तभी वहाँ पे गुचैन आ जाता है और ली और गुचैन की मम्मी को भड़का देती है। गुचैन की मम्मी साओमैन को डिवोर्स देने के लिए बोलती है तो साओमैन बोलती है मैं ऑलरेडी ये सब कर चुकी हूँ और वो वहाँ से जाने लगती है। तब गुचैन उसको रोकने की कोशिश करता है पर वो नहीं रुकती है। तो साओमैन बोलती है कि नाटक करने का जरूरत नहीं, मुझे पता है तुमने डिवोर्स एग्रीमेंट बनाया था ना, और वहाँ से चली जाती है। जब वो घर से बाहर निकलती है तो बहुत तेज बारिश होता है। तभी वो सोचती है गुचन मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूंगी और मैं अपना रिवेंज लेकर रहूंगी। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग में हम देखते हैं गुचन सामान को ऑफिस जाता है और उससे माफ़ी मांगता है और बोलता है घर चलो। तो सामान बोलता है कि ली ने मेरे साथ इतना कुछ किया, मेरे यहाँ तक मेरे पेरेंट्स को मार दिया, अब तुम उनसे रिवेंज लेने की जगह मुझसे माफ़ी मांग रहे हो, नहीं ले सकते तो चले जाओ यहाँ से। फिर हम देखते हैं सामान गुचैन का फ्रेंड समा के साथ मिलकर रिवेंज लेने का प्लान करती है। तो जिया सामान को एडवाइस देता है कि तुम्हें गुचैन को ऑफिस में काम करना होगा अगर ली के बारे में प्रूफ इकट्ठा करना है तो। तो सामान भी वही करती है। सामान को काम मिल जाता है गुचैन को ऑफिस में। दूसरी तरफ हम देखते हैं जिया भी ली का कंपनी ज्वाइन कर लेता है और सामान वहाँ पे काम करती है और गुचैन को ऑफिस से सारा इन्फॉर्मेशन लेती है। और दूसरी तरफ गुचैन का फ्रेंड भी ली का ऑफिस में डिवाइस लगा देता है जिससे वो सारी बात सुन सके। गुचैन का असिस्टेंट फोन करके उसको बताता है सामान के बारे में। गुचैन हंसने लगता है, बोलता है कि यही एक तरीका मैं तुम्हारा हेल्प कर सकता हूँ। फिर सामान गुचैन के पास जाती है, फ्लर्टिंग करने लगती है तो गुचैन उसे रोकता है, वहाँ से चले जाता है। फिर सामान को वहाँ पर वीआईपी कार्ड मिलता है तो समा सोचती कि वो जानबूझकर किया है। फिर देखते हैं गुचन का फ्रेंड सामान को सारा एविडेंस देता है जो इकट्ठा किया था ली से। फिर हम देखते हैं जिया जब घर जाता है तो उसके घर के पास ली ऑलरेडी थी, तो उसको लेकर रूम में जाता है और उन लोग का रोमांटिक सा नाइट स्पेंड होता है। और नेक्स्ट मॉर्निंग ली के लिए ब्रेकफास्ट बनाता है और उसके साथ बहुत स्वीट स्वीट बात करता है और वो उसकी बातों में फंस जाती है। फिर हमें पता चलता है कि ये प्लान में गुचैन भी उतना ही हेल्प कर रहा था। फिर हम देखते हैं लिया गुचैन का फ्रेंड के पास आती है और बोलती तुमने तो कहा था कि मेरे पैसे नहीं डूबेंगे पर डूब गए हैं। एक्चुअली गुचैन का फ्रेंड एक फेक प्रोजेक्ट बनाया था जिसमें सारा पैसा वो इन्वेस्ट की थी ली। फिर देखती उसके पास सामान का कॉल आ रहा है तो वो पूछती कि तुम्हारे पास सामान का कॉल क्यों आ रहा है।
तो वो हंसते हुए बोलता है कि मैं उसके लिए काम करता हूँ। ये देखकर तो उसका दिल ही टूट जाता है और चिल्लाने लगती है गुस्से से। फिर सामान के पास गुचैन का फ्रेंड का फोन आता है, वो सारा बात बता देता है। फिर गुस्से से ली सामान के पास आती है और उसको बहुत ज्यादा गुस्सा करने लगती है और ली गुस्से से सामान को थप्पड़ मारने जा ही रही थी तभी वो हाथ पकड़ लेती है और बोलती है अगर क्या होगा तुम ली फैमिली का हिस्सा रही नहीं तो। ली पूछती तुम मुझसे क्या चाहती हो, तो सामान उसके कान के पास जाकर बोलती है, वो बोलती है बदला। तो यह सुनकर ली सामान को धक्का दे देती है और कहती कि मैंने भी तो गुचैन को खो दिया है। यह सुनकर सामान बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है, उसे गर्दन ही पकड़ लेती है और कहती है तुमने मेरे पेरेंट्स को मारा है, ये दोनों बात एक कैसे हो सकता है और मैं तुम्हें छोड़ने वाली नहीं हूँ। यह सुनकर ली गुस्सा हो जाती है, अपने बैग से नाइफ निकालती है। वो सामान पर अटैक करने ही जा रही थी तभी यहाँ पर गुचैन आता है उसको बचा लेता है और वो वाला नाइफ जो सामान को लगने वाला था वो गुचैन को लग जाता है। तभी वहाँ पर ली का बड़ा भाई आ जाता है और ली का भाई तो बहुत ज्यादा चिल्लाता है, बोलता है अब से तुम ली फैमिली का हिस्सा नहीं हो। फिर हम देखते हैं गुचैन बेड पे सोया हुआ था और सामान का नाम लिए जा रहा था और सामान गुचैन को ज्यादा ही क्लोज जाकर पिक बनाती है और ली को भेज देती है और कहती है कि देखो तुम जिसको पाना चाहती थी अब वो मेरे पास है। जब सामान खड़ी थी तभी वहाँ पे ली आ जाती आ जाती है उस पर अटैक कर देती है और उसको कोशिश करती है। तभी वहाँ पे गुचैन आता है उसको बचा लेता है। तभी ली बोलती है क्या तुम मेरे बारे में थोड़ा भी नहीं सोच सकते हो? तो गुचैन बोलता है मैं सिर्फ सामान का ही केयर करता हूँ। सामान गुचैन को धक्का देकर बोलती है कि मैं आज तो इसे अपने मॉम डैड का बदला लेकर आऊंगी। वो लाइटर ऑन करती है लेटर जलाने के लिए, तभी गुचैन उसको रोक देता है और बोलता है अच्छा तुम मुझे पता है कि तुम मुझे माफ नहीं करोगी, अगर तुम बदला लेना चाहती हो तो तुम्हारे बदला मैं लूंगा। और सामान ली के पास जाके बोलता देखो तुम जिस लड़के से प्यार करने के लिए इतना कुछ की वो अभी भी मेरा केयर कर रहा है, मेरे लिए वो अपना जान दे रहा है। तो ली बोलती तुम मुझे मार क्यों नहीं देती, इतना क्यों तड़पा रही हो? तभी सामान गुचैन को बोलता है पुलिस को कॉल करने के लिए। फिर हम देखते हैं गुचैन सामान सामान का ऑफिस के बाहर खड़ा रहकर सोचता है तुम कहाँ चली गई, प्लीज तुम मेरे पास वापस आ जाओ। फिर हम देखते हैं सामान गुचैन का फ्रेंड के पास मिलने गई थी। तो गुचैन का फ्रेंड बोलता है तुम मुझे क्या दे सकती हो? सामान बोलती है कि तुम्हें बदले में क्या चाहिए? तो गुचैन का फ्रेंड बोलता है बस मैं इतना ही चाहता हूँ कि तुम गुचैन के पास वापस चली जाओ। ये देखो ये डिवोर्स वाला पेपर एक्चुअली गुचैन नहीं किया था, ये ली की थी। बस मैं यही चाहता हूँ कि तुम दोनों खुश रहो, किसी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से अलग ना हो। अब मैं जहाँ तक जानता हूँ गुचैन तुमसे बहुत प्यार करता है, अभी भी तुम्हें ढूंढ रहा होगा। जब गुचैन इमोशनल होकर घर में बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर रहा था तभी वहाँ पर सामान आती है और वो दोनों किस करते हैं और उसके साथ वो नाइट स्पेंड करती है। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग में हम देखते हैं सामान को, वो घर से निकलते हुए सोचती है कि अब मैं तुमसे हेट नहीं करती हूँ, पर यह प्लेस से मैं बहुत ज़्यादा हेट करती हूँ और मैं तुमसे दोबारा कभी नहीं मिलूंगी। फिर हमें पाँच साल बाद दिखाया जाता है। फिर हम देखते हैं सामान एक बच्चे को हाथ पकड़ के जा रही थी, वो बच्चा हाथ छुड़ा के आगे भागने लगता है, बोलता है मम्मी आप मेरे पीछे आइए। That's mean सामान माँ बन गई थी। तो सामान बोलते घुसान धीरे चलो वरना लग जाएगी। जो गाड़ी उसके सामने से पास हो रही थी वो सामान का आवाज़ सुनकर रुक जाती है। वो जब गॉगल्स हटाता है तो हमें पता चलता है कि वो गुचैन रहता है।
वो सामान के पास नहीं जाता, बस सोचता है कि सामान मैं तुम्हें कैसे भूलूंगा। और ये वाली स्टोरी हमारी यही खत्म हो जाती है। Thank you so much. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.